Civilstap Himachal के सभी विद्यार्थियों को मेरा यानी योगेश का स्नेह भरा नमस्कार। दोस्तों, आप सबका स्वागत है आज के सेशन में और हर रोज की तरह उम्मीद करूँगा कि आपकी तैयारी बड़े अच्छे से चल रही होगी और आपकी और आपके परिवार की सेहत अच्छी हो, इसकी मैं और मेरी पूरी टीम कामना करती है। तो भाई जितने भी स्टूडेंट्स आ रहे हैं, Krishna, Himachali, Ankita, Anku, S D magistrate, very good, Nitish Thakur ji और IPS Suraj Guleria, Kunal, H S Sapna Thakur, being Namit, सभी का बहुत बहुत स्वागत। और चाहूँगा कि शुरुआत को जो है दोस्तों जो है सेशन को जल्दी से जो है शेयर जरूर कर दें अपने सभी साथियों के साथ और सभी अपने व्हाट्सएप ग्रुप्स में, ताकि सभी विद्यार्थी जो है हिमाचल की परीक्षाओं के लिए जो दिन रात मेहनत कर रहे हैं वो जल्दी से हमारे साथ जुड़ सकें। तो वही शुरू करेंगे आज का जो है दोस्तों सेशन आज के विचार के साथ। दोस्तों आज का जो विचार है खास तौर पे उन सभी विद्यार्थियों के लिए है भी, <clears throat> उन सभी विद्यार्थियों के लिए है दोस्तों जिनको एग्जाम्स की प्रेपरेशन करते करते काफी समय हो चुका है। मैं यहां पर खास तौर पे बोलना चाहूंगा दोस्तों, जितना समय इस, इस हमारे प्रेपरेशन में आपका बीतता जाता है, आपकी उतनी ही जो है चांसेस कम होते रहते हैं आपके एग्जाम क्लियर होने के। तो मैं आपको ये जरूर कहूंगा कि जो भी समय आपका निकल चुका है उसको भूल के सबसे पहले भविष्य में अपने टारगेट जरूर सेट करें कि भाई कितने समय में आपको जो है अपने एग्जाम जो है वो क्लियर करने हैं, या कितना जो समय है आप इसी एग्जाम ओरिएंटेड जो है अपनी लाइफ को रखेंगे। क्योंकि कभी-कभी जरूरी नहीं है कि जो पेशेंस है दोस्तों, जो है पेशेंस का कोई डेफिनेशन नहीं होता। यहाँ पे जो आज का हम विचार देख रहे हैं कि जैसे एक जो बच्चा है दोस्तों, कोई भी एक व्यक्ति है, मछली पकड़ रहा है और भाई अब वहां पर मछली है ही नहीं और वहां पर उसको जरूरत है, क्योंकि उसकी पढ़ाई का जो तरीका है वो ट्रेडिशनल है, वो किताबें देख रहे हैं, वो पूरे के पूरे चैप्टर सिलेबस कंप्लीट कर रहे हैं, वो जो है अपने नोट्स बना रहे हैं, लेकिन उसने अभी तक जो है एग्जाम ओरिएंटेड अप्रोच ही नहीं की, उसने प्रीवियस ईयर एग्जाम्स नहीं देखे, उसने जो है टेस्ट सीरीज नहीं दी। इस वजह से दोस्तों उसका जो है समय बीतता जा रहा है, बीतता जा रहा है और कहीं ना कहीं बड़े लंबे समय के बाद बड़े ही ऐसे कम स्टूडेंट्स होते हैं कि भाई जो अपनी परीक्षाएं सफल कर पाते हैं। तो मैं ये जरूर चाहूंगा अगर आपका समय बहुत निकल चुका है तो आप जो है जरूर गाइडेंस लें। और मैं यहां पर खासतौर पे कहना चाहूंगा कि आप फोन करें दोस्तों, कोई जरूरी नहीं है आप टेस्ट सीरीज या कोई भी कोर्स बाय करते हैं या नहीं करते, उससे भी ज्यादा जरूरी है अगर आप गाइडेंस के लिए भी हमें फोन करते हैं तो हम आपको जितना हो सकेगा उतना अच्छे से गाइड करने की कोशिश जरूर कर सकेंगे। और भाई साथ ही साथ जो है S D M Nitish Thakur ji, थोड़ा जुकाम है उस वजह से आवाज का शायद आपको पता लग ही रहा होगा, लेकिन कोशिश कर रहा हूं कि भाई जो है क्लास को पूरा कर सकूं आराम से, और आई होप सो आप भी जो है साथ साथ मेरा साथ जरूर देंगे। और कि सिविल टैप दे जो है जुड़ा जे नहीं है जो, हाँ जी रमा कुमारी आपका जो है मैं समझ नहीं पा रहा आप क्या लिख रहे हैं। और साथ ही साथ जो है सेशन को शेयर लाइक जरूर कर दें। और भाई जो है ये खास तौर पे सभी स्टूडेंट्स के लिए मेरी जो है मैसेज है। और आज जो वर्ड है हमारा वोकैब ऑफ द डे है, दैट इज द मेंडर। दोस्तों मेंडर होता है कि जब आप किसी भी ऐसे लक्ष्य की तरफ जा रहे हो जिसका कोई भी अर्थ नहीं है, आप बिना किसी मकसद के किसी मंजिल की तरफ, किसी रास्ते की तरफ जा रहे हैं और वहां पर आपको कुछ भी प्राप्त नहीं होने वाला है, तो उस सिचुएशन को मेंडर बोल देते हैं। तो ये दोनों चीजें बड़ी इंपॉर्टेंट हैं। और खास तौर पे भाई जो स्टूडेंट्स हैं साथ साथ, क्योंकि यहाँ पर बड़े सारे ऐसे स्टूडेंट होंगे या आपके, आपके जो सर्कल में होंगे कि जिन्होंने एक लंबे समय के बाद है पढ़ाई छोड़ दी, और दोस्तों उससे जिंदगी में निराशा भी फैलती है, कहीं ना कहीं हम डीमोटिवेट भी होते हैं। उससे भी बड़ी बात यह है कि हम लोगों को भी डीमोटिवेट करते हैं। ऐसा इसलिए क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट जब खुद अच्छे से एग्जाम ओरिएंटेड अप्रोच के साथ तैयारी नहीं कर पाते, तो जैसे ही उन्हें कोई नया स्टूडेंट मिलता है तो नए स्टूडेंट को वो बहुत मुश्किल बोलकर, बहुत ही जो है इम्पॉसिबल टास्क जो है बोल बोलकर उसे भी वो डिमोटिवेट कर देते हैं। तो हम ना ही तो खुद ऐसे बने, ना ही जो है हम किसी और को जो है इस तरह की सलाह दें। तो भाई शुरुआत करेंगे सेशन की। उससे पहले मैं बता दूं आपको, आज जो है 4 जुलाई है। 4 जुलाई का जो इतिहास है वो किस लिए महत्वपूर्ण है, क्योंकि दोस्तों इसी दिन 1776 को अमेरिका को जो है दोस्तों आजादी मिली थी। किससे आजादी मिली थी दोस्तों? वहां पर जो बड़े टाइम पीरियड से जो कलर के नाम पर डिस्क्रिमिनेशन था दोस्तों वो खत्म हुआ और दोस्तों वहां पर जो है डेमोक्रेसी की स्थापना हुई। इसीलिए कहते हैं दुनिया की सबसे पुरानी जो डेमोक्रेसी है वो यूएसए है, और दोस्तों दुनिया की सबसे बड़ी जो डेमोक्रेसी है वो भारत अपनी पॉपुलेशन की वजह से है। लेकिन भारत की डेमोक्रेसी की एक खास बात थी दोस्तों, भारत जिस दिन ही डेमोक्रेटिक हुआ, भारत ने उसी दिन दोस्तों अडल्ट फ्रेंचाइजी घोषित कर दी। अडल्ट फ्रेंचाइजी का मतलब होता है कि भाई यहां पर सभी व्यक्ति जिनकी उम्र उस वक्त 21 या 21 वर्ष से ज्यादा थी, उन्होंने सभी को वोट डालने का अधिकार दे दिया था। लेकिन बहुत सारे ऐसे देश थे जहां पर महिलाओं को अधिकार बड़े बाद तक जो है वो मिल पाया। आपसे भी एक प्रश्न पूछना चाहूंगा कि दुनिया में सबसे पहले जो है महिलाओं को वोट डालने का अधिकार कौन से देश में मिल पाया था? उम्मीद करूंगा आप इसका उत्तर देंगे। और भाई आज जो है हिमाचल के दो महत्वपूर्ण प्रश्न हैं, उनको पढ़ते हैं, उनको जो है स्टार्ट करते हैं। लेकिन उससे पहले जितने विद्यार्थी आ चुके हैं सभी को जो है एक और इंफॉर्मेशन देना चाहूंगा। इंफॉर्मेशन है कि दोस्तों आपका हर रोज सुबह सवा दस बजे जो सेशन होता है, आप आई होप सो सभी उसे देखते होंगे।
तो भाई अब क्योंकि नायब तहसीलदार और Allied के एग्जाम बहुत जल्दी होने वाले हैं, तो उस कारण दोस्तों सैटरडे को सुबह सवा दस बजे हम जो है पिछले आठ दस महीने का करंट अफेयर है उसकी रिवीजन है वो शुरू कर देंगे और ये हर सैटरडे है सवा दस बजे सुबह हुआ करेगा। तो इसमें भी जो है आपको जो है पूरा का पूरा सेशन देखना है, कंटेंट भी आपको मिलेगा और साथ ही साथ जो है उत्तर जो है आ चुका है पूर्वा का, नीतीश का, कि भाई न्यूजीलैंड में सबसे पहली बार महिलाओं को ये अधिकार मिले थे वोट डालने के। तो शुरू करेंगे सबसे पहले जो है आज का पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है कि दोस्तों देश का हाईएस्ट विलेज, हाईएस्ट का मतलब है कि भाई सबसे ज्यादा ऊंचाई पर। अब हाईएस्ट विलेज की जब हम बात कर रहे थे तो कुछ ही दिन पहले हमने बात की थी ना हाईएस्ट पोस्ट ऑफिस की, I hope so आपको जरूर याद होगा। भाई क्वेश्चन जरूर देखा करें, समझ, समझ लीजिए दोस्तों। वैसे आप मुझे उस पोस्ट ऑफिस का नाम भी बताएं, उस गांव का नाम बताएं। तो हाईएस्ट जो विलेज है जहां पर टैप वाटर, टैप वाटर का मतलब है दोस्तों टैप से जो वाटर कनेक्टिविटी खास तौर पे दोस्तों अंडर जल जीवन मिशन के तहत वो पहुंच चुकी है। तो ये जो स्पीति का तशिया गांग विलेज है, स्पीति का कॉमिक विलेज है, सिक्किम का लाचेन विलेज है, या इनमें से कोई भी नहीं? इसका उत्तर है साथ साथ देते रहे। साथ ही साथ कुछ विद्यार्थियों ने बताया कि सर जो आपने डाकखाना पूछा था, पोस्ट ऑफिस पूछा था, वो लाहौल स्पीति में हिकिम नाम का जो जगह थी उसको सबसे ऊंचा जो है माना गया था post office. Very good. Meghdoot award है प्रेमलाल जी को मिला था। और भाई इसका जो उत्तर है that is the D. दोस्तों इसमें से कोई भी नहीं जो है उसका जो है, अ, यहां पर मुझे लगता है, अ, दोस्तों, हाँ जी दोस्तों इसका जो उत्तर है यहां पर मुझे लगता है ऑप्शन गलत है, A is the correct answer. Tashi Gang village है जो, ठीक है, हो सकता है कि बोलने में थोड़ी सी गलत जो है प्रोनाउंसिएशन हो रही हो, लेकिन जो है हो सकता है जो हिमाचल के जो, जो लाहौल के जो लोग हैं, ठीक है, जो वो स्टूडेंट जुड़ते हैं वो सही से इसको जो प्रोनाउंस कर पाए। दोस्तों इसका नाम है टशी गैंग विलेज और ये स्पीति में है। और यहाँ पर जो हम जब बात कर रहे हैं, कुछ दिन पहले भी बात की थी कि चंबा तो पूरी तरह जो डिस्ट्रिक्ट है वो जल जीवन मिशन के तहत कनेक्ट हो ही चुका है। तो अब जो है स्पीति का ये जो गांव है तशी गैंग जो है इसको भी टैप वाटर से कनेक्ट है कर दिया गया है। कुछ और आंकड़े देख लेते हैं इस मामले में दोस्तों। उससे भी पहले कुछ आंकड़ों को जो है आपके साथ जो है डिस्कस करने से पहले हम बात करेंगे जल जीवन मिशन की। वैसे इसका मकसद बड़ा साफ है कि टैप वाटर के साथ हमें भारत के सभी गांवों को, सभी लोगों को जोड़ना है, ताकि किसी को भी पानी लाने के लिए दूर दराज इलाकों में जाने की जरूरत ना पड़े। अब इसमें सबसे महत्वपूर्ण है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने इसका जो टारगेट रखा है वो रखा है 2024। सबसे पहले तो इसको ये याद रखें, Integrated demand and supply side management at local level. तो दोस्तों इसके लिए जो पंचायत है, म्युनिसिपल कॉरपोरेशन है, उसको हिदायतें दी जाएंगी, उसको रिसोर्सेज दिए जाएंगे। कवरेज विद ऑल दोस्तों जो है सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट जो है मिलकर इसमें सहायता करेंगी एक दूसरे की, ताकि ये 2024 तक इसे हम अचीव कर पाए। कुछ अब इसके आंकड़ों की अगर हम बात कर लें तो दोस्तों highest village in the country get the domestic tap connection as Himachal achieve. अब ही इसके साथ ही हिमाचल लगभग 93% जो है दोस्तों अपना टारगेट पूरा कर चुका है। भाई आपके घर में टैप वाटर की सुविधा है या नहीं, ये साथ साथ जरूर बताएं। और अभिषेक कुमार, आपने जैसे कहा है कि भाई हंड्रेड डिस्ट्रिक्ट स्कीम जो है 2024, मैं यहां पर एक तो सभी विद्यार्थियों को एक क्वेश्चन पूछना चाहूंगा कि भाई एस्पिरेशनल जो डिस्ट्रिक्ट्स जो जिसमें दोस्तों एक जो है सभी सुविधाएं प्रोवाइड करनी है गवर्नमेंट ने, तो अपने टारगेट में कितने एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट्स को जो है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने वो रखा है, कितने नंबर ऑफ डिस्ट्रिक्ट जो है डिस्ट्रिक्ट्स हैं। और यहां पर इन्होंने 93% कहा है कि इस हिमाचल में ये आ चुके हैं। और चंबा का जिक्र था, वो 100 डिस्ट्रिक्ट था भारत का जो पूरी तरह से टैप वाटर जल जीवन मिशन के तहत उसकी कनेक्टिविटी हो चुकी थी। और ये जो गांव है तशीगें, 15,256 फीट की ऊंचाई पर ये स्थित है। और जो है इसका मैं आपको भी दिखा रहा था जो कनेक्टिविटी है दोस्तों, किब्बर टशीगेंग निर्माण अधीन ये जो है सड़कें यहां पर चल रही हैं, लेकिन टैप वाटर की कनेक्टिविटी यहां पर ऑलरेडी आ ही चुकी है। और गवर्नमेंट ने दोस्तों अगर मैं हिमाचल की बात करूं तो ऊना में, चंबा में, किन्नौर, लाहौल स्पीति, इन सभी विलेजेस में है 100% कनेक्टिविटी वो टैप वाटर के साथ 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 हो ही चुकी है। और साथ साथ स्टूडेंट्स बता रहे हैं एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट्स की मैं बात कर रहा था, तो टोटल ये जो डिस्ट्रिक्ट है इनकी गिनती 115 है, 115 है जी। तो भाई बहुत सारे क्वेश्चन साथ साथ हमने किए। और भाई यहाँ पर जो है कुछ स्टूडेंट्स से पूछा था कि आपके घर में टैप वाटर की फैसिलिटी है, तो भाई लगभग एक दो स्टूडेंट्स को छोड़कर सभी बोल रहे हैं, तो मुझे लगता है कि जो नहीं है वो अभी भी 7% में जो है लोग हैं और बाकी 93% में कवर ऑलरेडी हो ही चुके हैं। इसके अलावा अभिषेक स्टार प्रोजेक्ट के बारे में है डिस्कस कर रहे हैं, अब कोई ना कोई जीका जो है स्कीम के बारे में और भी कई सारी डिस्ट्रिक्ट्स हैं जो आपको जरूर पता हो। फिर दूसरा प्रश्न जो है हमारा वो है दोस्तों प्रधानमंत्री स्वनिधि स्कीम के तहत इनमें से कौन सा जो स्टेट है उसको पहला पोजीशन हासिल हुई है in the Himalayan and north eastern states. जब मैं हिमालयन की बात करता हूं तो यहां पर बात उत्तराखंड की हो रही है, यहां पर बात दोस्तों जो है हिमाचल की हो रही है, यहां पर बात लद्दाख की हो रही है, और साथ ही साथ जब मैं नॉर्थ ईस्ट की बात कर रहा हूं तो बात यहां पर दोस्तों पूरे के पूरे सिक्किम है, अरुणाचल है, नागालैंड है दोस्तों, मणिपुर है, मिजोरम है, मेघालय है, त्रिपुरा है, असम है, इन सभी स्टेट्स में नंबर 1 पोजीशन जो स्वनिधि स्कीम। अब जिन विद्यार्थियों को नहीं पता स्वनिधि स्कीम, उससे उनको ये भी बता दूं पहले मैं कि स्वनिधि स्कीम के जरिए दोस्तों दस हजार, बीस हजार और पचास हजार तक के लोन जो स्ट्रीट वेंडर्स हैं, जो रेडियां लगा रहे हैं, उनको दिए जाएं ताकि वो आत्मनिर्भर है वो हो पाए। इसका फुल फॉर्म देख लेते हैं, लेकिन उससे पहले इसमें सबसे पहले देख लेते हैं नंबर वन जो पोजीशन है वो हिमाचल प्रदेश ने अर्जित की है। इसका फुल फॉर्म बड़ा महत्वपूर्ण हो सकता है, प्रधानमंत्री स्ट्रीट वेंडर आत्मनिर्भर निधि। भाई मैं आपके साथ दो तीन बार रिपीट करूंगा, भाई रिपीट जो करूंगा प्रधानमंत्री, क्योंकि इसका फुल फॉर्म बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है, स्वनिधि स्ट्रीट वेंडर आत्मनिर्भर निधि, ठीक है। और इसके तहत जैसे कि मैं आपसे बात अभी कर रहा था कि जो दस, अ, अ, यहां पर मैं माफी चाहूंगा, दस हजार मैंने बोल दिया, पचास हजार, बीस हजार रुपया जो है वो स्ट्रीट वेंडर्स को दिया जाता है ताकि वो अपना कोई बिजनेस है वो सेटअप कर सके। और इस स्कीम के तहत दोस्तों सेकंड फेज में एक हजार सात जो वेंडर्स ने है एप्लीकेशन जो है उनकी अप्रूव्ड हो चुकी है। इसका मतलब इतने लोगों को बीस हजार रुपया दिया जा चुका है। और इसमें जो है हम जब बात कर रहे हैं, there are the three phases of the scheme under which the street vendor is eligible. दोस्तों आमतौर पे तो इसे बीस हजार रुपया ही दिया जाता है, लेकिन इसके अलग-अलग फेसेस हैं। जैसा आपका कार्य, जैसा आपका काम, उतने ही अमाउंट का आपको लोन भी मिल सकता है। तो उससे ज्यादा भी, उससे कम भी, जैसे यहाँ पे लिखा है भाई आपको जो है इस स्कीम के तहत दस हजार, बीस हजार और पचास हजार का लोन भी मिलेगा अगर आपको इससे ज्यादा की जरूरत होगी। और इस स्कीम से जो है कहा गया कि जो जुलाई 2020 में चली थी, इस स्कीम का जो फायदा है 2024 तक है लोग हैं वो ले पाएंगे। तो ये जो स्कीम है इसमें हिमालयन एंड नॉर्थ ईस्ट में है वो हिमाचल प्रदेश नंबर वन आ चुका है। यहां पर सभी विद्यार्थियों से एक बार फिर बात करूंगा मैं, बात दोस्तों ये बोलना चाहूंगा कि भाई आप कल को, मैं उम्मीद करूंगा अफसर बने, आप जो है कल को ऐसे ओहदों पे बैठे जहां पर आप लोगों के लिए कुछ कर पाए। तो भाई इस तरह की ये बहुत सारी जो स्कीम है आम लोगों को पता ही नहीं लग पाती, तो लोगों तक इसे जरूर पहुंचाएं। मैं अक्सर जब भी किसी स्कीम की बात करता हूं तो जरूर जो है आप लोगों से जो है निवेदन करता हूं कि अपने आसपास भी लोगों को जिनको जरूरत है इनके बारे में जरूर बताएं। जैसे कि मैं बात कर सकता हूं जो है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ के तहत जो दोस्तों अकाउंट खोला जाता है, ठीक है, zero to ten year old लड़कियों के नाम पर। इसके अलावा स्वनिधि जैसी स्कीम, इसके अलावा दोस्तों और बहुत सारी अन्य स्कीम्स हैं जिसमें लोगों को स्किल डेवलपमेंट से जुड़ी हैं, बेनिफिट हो सकते हैं और आपका किया गया बेनिफिट हो सकता है किसी की जिंदगी भी बदल दे। और भाई प्राइम मिनिस्टर लिखा होता है तो कुछ के नहीं, what is the reason? Everglow ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है, ये तो भाई गवर्नमेंट की जो पॉलिसी मेकर्स है उनकी मर्जी है। लेकिन खास तौर पे प्राइम मिनिस्टर से कई बार कंफ्यूज इसलिए भी हो जाते हैं स्टूडेंट्स कि भाई कहीं पर किसी स्कीम का नाम पीएम से प्रधानमंत्री भी होता है, किसी से प्राइम मिनिस्टर भी होता है, ज्यादातर प्रधानमंत्री ही नाम है। स्ट्रीट वेंडर आत्मनिर्भर जो है निधि इसका फुल फॉर्म है। तो अब हम जो है हमारी दूसरी न्यूज की तरफ चलेंगे, हमारी जो है नेशनल इंटरनेशनल न्यूज की तरफ। और भाई ये दोनों न्यूज अच्छे से समझ आई होंगी, इसका मैं जो है आशा करता हूं। सेशन को साथ ही साथ शेयर और लाइक भी जरूर करते रहें।
तो पहली जो न्यूज है वो जुड़ी है एक बहुत ही भयानक बीमारी से। दोस्तों इस बीमारी का जो नाम है, ठीक है, वो है एंथ्रेक्स। एंथ्रेक्स जो है बीमारी है। वैसे जो जब हम कोई भी काम कर रहे हो दोस्तों, ठीक है, मुझे तो लगता है जब जो बीमारी हो जाए वो भयानक ही होती है, ठीक है। मुझे कोल्ड हुआ है तो मुझे तो लगता है कोल्ड ही बड़ी भव्य बीमारी है जिसने जो है आज सुबह से कल से बहुत दुखी किया हुआ है मुझे, लेकिन ये उससे भी डेडली डिसीज है एंथ्रेक्स, एक इन्फेक्शियस जो है डिसीज दोस्तों, जो कि डोमेस्टिक मतलब जो है एज वेल एज वाइल्ड, मतलब जो जंगलों में रहते हैं जानवर और इवन जो जंगलों में नहीं रहते, जो शहरों में रह रहे हैं, उन सभी को जो है अफेक्ट जो है और जो कर, कर रही है। तो इस बीमारी के रिगार्डिंग जो कुछ जानवर पाए गए हैं वो कौन से स्टेट में पाए गए, हिमाचल, केरला, कर्नाटका या महाराष्ट्र। तो इसका जो है साथ साथ जो है स्टूडेंट्स उत्तर दे रहे हैं भाई यहाँ पर जो है इसका उत्तर देने के साथ साथ सबसे पहले तो इसका उत्तर तो है बी केरला। यहाँ पर सबसे पहले तो मैं अभिषेक पठानिया को बताना चाहूंगा कि अभिषेक पठानिया जी जो रिसर्चर्स हैं, जो डॉक्टर्स हैं, उन्होंने कहा है कि फिलहाल ये जो बीमारी है वो नॉन कॉन्टेजियस है। दोस्तों नॉन कॉन्टेजियस का मतलब होता है कि भाई ये जो बीमारी है लोगों में से ह्यूमंस टू ह्यूमंस नहीं फैलती। हालांकि ये कुछ शुरुआती रिसर्च बता रही हैं, क्योंकि जब कोविड के बारे में बात की गई थी तो कोविड को भी शुरुआत में नॉन कॉन्टेजियस ही पाया गया था, लेकिन समय के साथ साथ उसे जो है कॉन्टेजियस डिक्लेयर कर दिया। साथ ही साथ मैं आपको बताना चाहूंगा ये जो एंथ्रेक्स है दोस्तों जूनोटिक डिसीज है। अब ये जो कुछ वर्ड्स हैं बड़े महत्वपूर्ण हो जाते हैं। जूनोटिक का मतलब है दोस्तों ये जो है एनिमल से इवन ह्यूमंस को भी हो सकती है एंथ्रेक्स, ठीक है। तो दोस्तों जिसमें केरला में अब ये स्टोरी क्या है, कैसे इस बीमारी के बारे में पाया गया, लेकिन उससे पहले ये दोनों शब्दों को ध्यान से सुन लीजिए। पहला जो शब्द मैंने कहा जूनोटिक, इसका मतलब है एनिमल से ह्यूमंस को हो सकती है। एनिमल से ह्यूमंस को कैसे होगी भाई? एनिमल से ह्यूमंस को कई तरीके हो सकते हैं दोस्तों। पहला तरीका हो सकता है बहुत सारे लोग जो नॉन वेजिटेरियन खाते हैं, तो अगर उनका वो फूड, उनका वो जो दोस्तों मीट जो है उसके अंदर, उसके शरीर के अंदर, जानवर के अंदर अगर ऑलरेडी ये एंथ्रेक्स बीमारी हो और उन्होंने ज्यादा कुक किए बिना ही जो है इसे खा लिया हो, तो वही यहां पर 100% चांसेस हैं उन्हें ये बीमारी हो सकती है। इसके अलावा दोस्तों किसी भी और तरह से उस जानवर के टच में अगर ह्यूमंस आ जाए जिसको ऑलरेडी एंथ्रेक्स है, तो उसको भी जो है ये अफेक्ट कर सकती है। और खास तौर पे ये भी बोलना चाहूंगा कि भाई भी, जो, खासतौर पे ये भी बोलना चाहूँगा कि ये जो जो बीमारी है इसमें खासतौर पे ब्रीथिंग को लेकर और भी जो है इंटरनल जो हमारा ऑर्गन सिस्टम को जो है ये अफेक्ट करती है और उनको जो है सांस लेने में बड़ी दिक्कत है वो पैदा कर देती है। तो ये एंथ्रेक्स अलर्ट इन केरला, तो बात दोस्तों जो है कहां से शुरू हुई? बात शुरू हुई कि जब यहां पर एक गांव है, गांव का नाम है दोस्तों, वहां का जो थिरुसुर डिस्ट्रिक्ट है, थिरुसुर डिस्ट्रिक्ट का एक छोटा सा गांव है जिसका नाम है अथीरा अपली। मैं रिपीट करता हूं, इसका जो नाम है अथीरा अपली। तो ये जो अथीरा अपली गांव है, तो भाई यहां पर जो, जो रिसर्चर्स थे, जो मेडिकल टीम थी, उनको कुछ जो है जंगली सुअर मिले। अब ये जो जंगली सुअर हैं उनकी कुछ बॉडीज मिली। जब उनको उठाया गया, जब उसको पूरा दोस्तों जो है उसका पोस्टमार्टम किया गया और उसके बाद पाया गया कि उन जंगली सूअरों को ऑलरेडी ये जो बहुत ही भयानक डेडली डिसीज एंथ्रेक्स है वो है, जिसके बाद पूरा का पूरा जो थिरुसर डिस्ट्रिक्ट है वो हाई अलर्ट है घोषित कर दिया गया था। तो इसी वजह से ये जो विलेज है वो न्यूज में आया। Anthrax is caused by a spore forming bacterium. दोस्तों ये एक तरह का जो बैक्टीरिया है और ये खास तौर पे ज्यादातर एनिमल्स को जो है अफेक्ट करता है, लेकिन ह्यूमंस को भी जो है एनिमल्स के थ्रू ये बीमारी हो सकती है। अब यहां पर जब हम बात कर रहे हैं दोस्तों कि इसके लिए जो है एंटीबायोटिक्स, मतलब ऐसा नहीं है कि इसका कोई इलाज नहीं है, क्योंकि दोस्तों ये जो बीमारी है, ठीक है, तो ये जो एंटीबायोटिक खास तौर पे अगर मैं सिंपल एग्जांपल लेना चाहूं जो आमतौर पे दोस्तों यूज करते हैं डॉक्टर आज तक, पेनिसिलिन जो है उसको लेकर, इस मेडिसिन को लेकर इससे काफी हद तक राहत भी प्राप्त हो सकती है, लेकिन फिर भी कुछ केसेस में जो है ये मनुष्य को दोस्तों ह्यूमंस को मार भी, मतलब डेडली भी ये घोषित की जा सकती है। तो इसका नाम जरूर याद रख लें इस बीमारी का, एंथ्रेक्स। अब कुछ ही दिन पहले हमने आपको याद होगा टोमेटो फ्लू भी पड़ा था, वो भी दोस्तों काफी हद तक केरला में है ये बीमारी फैली थी। हालांकि केरला वालों की सबसे अच्छी चीज मुझे ये लगती है कि जब कोई भी बीमारी यहाँ पे फैलती है तो भाई ये अपने स्टेट में ही उसे कंट्रोल जरूर कर लेते हैं। अगर यही इस तरह की कोई उत्तर भारत में फैले तो भाई शायद उतने जल्दी से इसे कंट्रोल करना मुश्किल ही हो जाता है। इसके अलावा मैं मंकी पॉक्स की बात करूं तो शिवानी ये यूके में हुई थी, ये केरला में नहीं हुई थी। और यूके में खास तौर पे जो लोग अफ्रीका से यूके आया थे उन लोगों में ये पाई गई थी और यहां पर जो है इसे टोमेटो फ्लू में ही पाया गया था। तो भाई ये जो न्यूज है बड़ी महत्वपूर्ण हो सकती है। अब केरला की बात चली ही है तो भाई केरला से जुड़े बड़े सारे प्रश्न जल्दी जल्दी से बोल सकते हैं आप। मेरी आज उतनी स्थिति नहीं है कि मैं जल्दी जल्दी उनको रिपीट कर सकूं, लेकिन आप I hope so सभी की सेहत अच्छी होगी, हाथ सभी के अच्छे चल रहे होंगे, तो भाई आप जरूर जो है इसको साथ साथ टाइप कर दें भाई, चाहे वो सिल्वर लाइन में रेपिटेशन है, नए विद्यार्थियों को उसका बेनिफिट है वो हो ही जाता है। फिर चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन जुड़ा है भारत और यूरोपियन यूनियन से। दोस्तों यूरोपियन यूनियन, भाई आप जल्दी से मुझे ये बता दें यूरोपियन यूनियन में टोटल कितने कंट्रीज हैं?
यूरोपियन यूनियन में टोटल नंबर ऑफ कंट्रीज कितने हैं? तो क्वेश्चन है कि to hold next round of FTA. अब भाई एक एक शब्द को जो है मैं रिपीट कर रहा हूं, फ्री ट्रेड एग्रीमेंट। दोस्तों फ्री ट्रेड एग्रीमेंट का मतलब होता है कि भाई जब यूरोपियन यूनियन दोस्तों और भारत, अब यूरोपियन यूनियन में कंट्रीज कितने हैं, यहां पर स्टूडेंट्स ने किसी ने 27 किसी ने 28, तो टोटल जो कंट्रीज हैं इसमें 27 है। तो भाई फ्री ट्रेड एग्रीमेंट का मतलब है कि अगर जो है भारत का ये एग्रीमेंट पूरी तरह से इन 27 नेशंस में हो जाता है तो दोस्तों इन नेशंस की सभी जो प्रोडक्ट्स जो हम इंपोर्ट करते हैं और जो प्रोडक्ट्स हम इन्हें एक्सपोर्ट करते हैं उनके ऊपर किसी भी तरह का जो है कस्टम ड्यूटी नहीं लगेगा। कस्टम ड्यूटी, अब भाई जिन्हें नहीं पता कस्टम ड्यूटी भी सुन लीजिए। कस्टम ड्यूटी होता है दोस्तों कोई भी ऐसा प्रोडक्ट जिसको हम विदेश से आयात या निर्यात करते हैं और उसके ऊपर जो टैक्सेस लगाए जाते हैं उसे हम बोलते हैं हमारी कस्टम ड्यूटी। तो भाई कस्टम ड्यूटी बड़े सारे लोगों ने सुना होगा, है ना, कि कस्टम ऑफिसर है, वहां पर बड़ी सारी चीजें ऐसी पकड़ी जाती हैं, है ना, इंस्पेक्टर्स द्वारा। तो भाई आ-, आजकल नॉर्मली सुन ही लेते हैं, सोना पकड़ा गया, शराब पकड़ी गई। तो भाई इनको अगर ये एग्रीमेंट कंप्लीट हो जाएगा तो इन 27 कंट्री के साथ हमारा जो व्यापार है वो बहुत ज्यादा भविष्य में बढ़ सकता है। तो ये मीटिंग में ये कहा है कि भाई ये मीटिंग सितंबर में ब्रुसेल्स में होगी। ब्रुसेल्स आपको जरूर याद होगा दोस्तों कहां पर है। और करंटली जो यूरोपियन यूनियन है ये भारत का सेकंड लार्जेस्ट ट्रेडिंग पार्टनर है after the US, second largest destination for the Indian exports. तो इसमें से आप बताएं करेक्ट कौन सा है, पहला, दूसरा, दोनों ठीक या दोनों गलत है। इसका जो उत्तर है भाई जो है साथ साथ स्टूडेंट्स दे रहे हैं, लेकिन उससे पहले पूर्वा शर्मा को बधाई देना चाहूंगा। उन्होंने यूरोपियन यूनियन के प्रेसिडेंट का नाम लिखा है जिसका नाम है उर्सुला वोन। मैं लिख भी देता हूं दोस्तों, उर्सुला वोन, हाँ जी ठीक है, यहां पर जो है लिख देता हूं और उत्तर बिल्कुल ठीक है, दोनों पॉइंट बिल्कुल दुरुस्त हैं जी, उर्सुला वोन, ठीक है, ताकि आप भी साथ साथ लिख पाए, ठीक है। तो इसका प्रेसिडेंट साहब है। और दोस्तों ब्रुसेल्स में जो है, ब्रुसेल्स जो कि कहां पर है, बेल्जियम में है, तो बेल्जियम की कैपिटल ब्रुसेल्स में जो है इसे जो है मीटिंग होगी। और इस मीटिंग में ऐसा अनुमान है कि अगर ये एग्रीमेंट कंप्लीट हो जाता है तो भाई इससे दोनों ही देशों को, मतलब भारत और यूरोपियन यूनियन के 27 कंट्रीज को बहुत बड़े स्केल पे फायदा हो सकता है। इस तरह के एग्रीमेंट्स हमने इतिहास में भी देखे हैं, बड़ी सारी कोशिशें की गई, जैसे कि आपने शायद सुना हो दोस्तों, हालांकि पिछले कई वर्षों से सार्क की कोई मीटिंग नहीं हुई, लेकिन सार्क से भी जुड़ा उससे जब हुआ करती थी मीटिंग्स तो कहा जाता था कि भाई साफ्टा एग्रीमेंट होगा। साफ्टा का मतलब है South Asian free trade agreement. तो भाई ये जो हमारे 8 नेशंस है ना सार्क के, तो जिसमें भारत है, पाकिस्तान है, बांग्लादेश है, ठीक है, नेपाल है, ये मॉरिश, मालदीव्स था, श्रीलंका, ये 8 जो कंट्रीज हैं, तो इनमें लेकिन वो संभव नहीं हो पाया पाकिस्तान की वजह से, या इस तरह के एग्रीमेंट्स दोस्तों कहा गया कि एशियन कंट्रीज में भी होंगे। इसका बेनिफिट बहुत बड़े स्तर पे मिलता है क्योंकि व्यापार बढ़ेगा, रोजगार बढ़ेगा। और ऑब्वियसली बात है दोस्तों, जो है हमारा जो है विदेशी जो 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 विदेशी जब हम बोलते हैं विदेशी जो हमारी करेंसी है उसका जो है लेन देन भी बढ़ ही जाता है। और अगर सब कुछ सही से चल पाए, ठीक है, तो भाई सबसे बड़ा बेनिफिट होता है इस तरह के एग्रीमेंट्स का कि भाई हम जो बार बार यूएस डॉलर के ऊपर जो मजबूरी हो जाती है किसी भी कंट्री की दोस्तों इस करेंसी में व्यापार करने की, तो इस तरह के एग्रीमेंट्स अगर हो जाए और दोनों पार्टीज अगर संभव हो पाए इस डील को भी खत्म कर सकती है कि क्यों ना हम अपने व्यापार यूएस डॉलर को छोड़ के अपनी लोकल करेंसी में करें। तो भाई जब भी भारत उनको जो है व्यापार करे, कुछ भी बेचे, तो भाई वो अपना करेंसी यूरो हमें दे सके और जब भी वो हमें बेचें तो हम अपना जो है रुपीज उन्हें दे सकें, जिसके से हमारी जो डॉलर के ऊपर डिपेंडेंसी है वो कम भी हो सकती है। हालांकि आप सबको पता है कि Europe is a very good friend of USA, तो इस तरह की डील थोड़ी कम संभव है। अभी रिसेंटली, अब ये बात का जिक्र भी मैंने आपको इस वजह से किया क्योंकि रिसेंटली दोस्तों हुआ क्या, हमारे यहाँ की एक कंपनी है, अब मुझे नाम याद नहीं आ रहा, ठीक है, उसने रिसेंटली रशिया से कुछ जो है प्रोडक्ट्स खरीदे, कुछ जो है आयात किया था, इंपोर्ट किया था, और उसकी जो वैल्यू है, उसकी दोस्तों जो पेमेंट है उन्होंने युआन जो है करेंसी में कर दी थी, जिसकी वजह से आज वो कंपनी दिक्कत में आई है कि भाई हम तो बिल्कुल भी नहीं चाहेंगे कि युआन अंतरराष्ट्रीय करेंसी हो, चाइना की जो करेंसी है अंतरराष्ट्रीय स्तर पर उसे मान्यता प्राप्त हो। तो भाई इस वजह से जो है करेंसी को लेकर भी दुनिया भर में एक बड़ा जो है जो दोस्तों जो युद्ध है चलता रहता है, क्योंकि करेंसी मजबूत होना, करेंसी इंटरनेशनली रिकॉग्नाइज्ड होना, ये एक बहुत बड़े रीजंस में से एक है जहां पर यूएसए बाकी सभी कंट्रीज को जो है वो मात दे देता है। और उस कंपनी का नाम भी बता दिया है रुचि चौधरी ने, उसका नाम है अल्ट्राटेक जो सीमेंट है। तो भाई I hope so ये सारा जो क्वेश्चन है आपको समझ जरूर आ गया होगा। तो चलेंगे तीसरे क्वेश्चन पे। तीसरा क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा दोस्तों हॉस्पिटल है, कौन सा इंस्टीट्यूट है जिसको कि रिसेंटली पेटेंट, पेटेंट का मतलब होता है जब आप किसी भी दोस्तों एक्स वाई जेड अपनी ऑर्गेनाइजेशन को, ठीक है, अपने किसी भी जो है प्रोडक्ट को, ठीक है, अपने किसी भी जो है आप लोगों को पेटेंट करवाने का मतलब है कि अब उसे कोई और यूज नहीं कर पाएगा उस टेक्निक को, उस डिजाइन को, ठीक है, तो उसे हम पेटेंट बोल देते हैं। दोस्तों पेटेंट क्या कराया है, cancer detection system for early and effective identification of prostate cancer. दोस्तों ये प्रोस्टेट कैंसर दुनिया के सबसे भव्य कैंसर में से एक है और इसको जो दोस्तों जल्दी डिटेक्ट करने की एक मशीन जो है वो बनाई है इस इंस्टीट्यूट ने, और फिलहाल उसे इसके लिए पेटेंट भी मिल चुका है, जिसका फायदा ये मिलेगा कि भारत में इसका मैन्युफैक्चरिंग बढ़ेगा और आने वाले वक्त में भारत इसको एक्सपोर्ट करके एक तरफ दोस्तों लोगों की जानें तो बचेंगी ही बचेंगी विश्व स्तर पे, दूसरा भारत को जो है इससे इकोनॉमिकल बेनिफिट भी हो पाएगा। तो इसका जो सही उत्तर है भाई बहुत सारे विद्यार्थी साथ साथ उत्तर दे ही रहे हैं। साथ ही साथ जो है ये दिल्ली इसका आंसर है, दिल्ली का All India Institute of Medical Sciences. तो मुझे ये भी बता दीजिए कि भाई हिमाचल में ये जो एम्स है दोस्तों वो कहां पर दिया गया है, कहां पर जो है इसकी स्थापना हो चुकी है। साथ साथ मुझे ये भी बता दें और भी हिमाचल के प्रमुख जो संस्थान जैसे आईआईटी हो, एनआईटी हो और जो भी आपको पता है आईआईएम हो, वो कहां कहां पर स्थित है, इनका उत्तर भी मुझे आप साथ साथ दे सकते हैं। तो इसको थोड़ा देख लेते हैं। AIIMS bag patent for cancer detection system, ठीक है। तो दोस्तों इसको जो नाम दिया गया है that is the nano technology based. तो ये जो टेक्नोलॉजी है नैनो टेक्नोलॉजी, उसको जो है पेटेंट है वो मिल चुका है। तो it also provide novel immuno nano fluorescent assay which has advantage over conventional ELISA based detection system. तो भाई सिंपल साधारण भाषा में कहूं तो इससे जो है किसी भी चीज को, कैंसर को डायग्नोज करनी, उसकी स्पेसिफिकेशन को लेके, सेंसिटिविटी को लेके सभी जो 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 इंफॉर्मेशन है इजीली मिल पाएंगी। और ये कितना ज्यादा भयानक है, मैं ऑलरेडी जैसे आपको बता चुका हूं कि ये होने की वजह से दोस्तों जो है लगभग results were identified in men with more than 85 years of age, while second highest were in the man between 68 to 65। तो 60 की उम्र के बाद इसके होने के जो चांसेस हैं वो लगातार हैं, वो बढ़ते भी रहते हैं। तो भाई एम्स की बात करें, इसके जो डायरेक्टर हैं बहुत बढ़िया रहा, वो भी हमारे हिमाचली रणदीप गुलेरिया जी हैं और एनआईटी हमीरपुर में है। इसके अलावा जो है और बहुत सारे इंस्टीट्यूट्स हैं, आईआईटी मंडी, एनआईटी हमीरपुर जो है, और भाई आईआईएम भी है हिमाचल में कहीं, जल्दी से बताएं अगर आपको याद हो, पता हो। आईआईएम कहाँ है? सिरमौर में है। वेरी गुड शुभम तोमर जी। तो भाई आज जो है कुछ नए स्टूडेंट्स नहीं दिख रहे। हाँ जी, जैसे राणा सविंदर मुझे लग रहे हैं कि आज ही जुड़े हैं हमसे, बहुत बढ़िया। और भी जो नए विद्यार्थी जुड़ते हैं साथ साथ जरूर बताया करें कि सर हमारी पहली क्लास है। और चाहूंगा सेशन को आगे बढ़ने से पहले शेयर और लाइक भी जरूर कर दिया कीजिए। और भाई ये निवेदन है, है ना, जो अक्सर ऐसे जो लोग हैं, है ना, ऐसे जो इंस्टीट्यूट्स हैं जो हमारे सेशन को खराब करने की बड़ी चेष्टा करते हैं, बड़ी हिम्मत करते हैं, बड़ी कोशिशें करते हैं, उनको भी निवेदन है कि भाई पढ़ लेने दिया करो यार, है ना, क्यों जो है इस तरह के मैसेजेस यहाँ पर आप भेजते हैं। तो बहुत बढ़िया, डॉक्टर अमित कुमार बहल, आशिक अली और बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं वो नए जो है दिख रहे हैं, बहुत ही बढ़िया। चलेंगे अगले क्वेश्चन पे। अगला जो क्वेश्चन है वो जुड़ा है हमारी फ्योना से। दोस्तों जानवर, एनिमल्स, उनकी स्पीसीज को लेकर ये क्वेश्चन है। दोस्तों क्या आपको पता है कि अगर मैं पूछूं आपसे कि भारत में टोटल नंबर ऑफ जो स्पीसीज हैं जानवरों को लेकर वो कितनी है, तो भाई इसका जो अंदाजा या इसका जो आंसर कितना हो सकता है, हजारों में भी हो सकता है, लाखों में भी हो सकता है। अब ये रिसेंटली दोस्तों ये जो न्यूज जो है क्यों बनी, क्योंकि हमारे यहां पर जो है लगभग 540 जो ऐसी स्पीसीज है नई इंक्लूड की गई, जिससे कि फ्योना का जो साइज है वो 540 जो है और बढ़ गया। अब क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन को थोड़ा देखेंगे।
कि इंडिया कंट्रीब्यूट, दोस्तों पूरी दुनिया में जितनी भी फ्योना डाइवर्सिटी है, फ्योना डाइवर्सिटी से मतलब जानवरों की जितनी भी प्रजातियां हैं, तो दोस्तों भारत में जो है उनकी 9.1% जो है भारत कंट्रीब्यूट करता है। दूसरा, रिसेंटली भारत ने 540 जो स्पीसीज हैं फ्योना डाटाबेस में वो इंक्लूड की हैं और इससे भारत में टोटल जानवरों की जो प्रजातियों की जो गिनती है वो एक लाख तीन हजार दो सौ अट्ठावन हो चुकी है। और दोस्तों इसके अलावा सबसे ज्यादा जो डिस्कवरीज हैं वो केरला से हुई, दूसरे नंबर पे महाराष्ट्र में और तीसरे नंबर पे अरुणाचल प्रदेश से। और ये जो जेड एस आई है, जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया, जो इसके ऊपर लगातार रिसर्च करती है और उसको दोस्तों जो है उसका रिसेंटली हमने 107वां फाउंडेशन डे भी ऑब्जर्व किया। तो इसमें से आप बताएं इनकरेक्ट कौन सा है, पहला, दूसरा, सी, पहले तीनों ही गलत हैं या फिर भाई जो है सिर्फ दूसरा और तीसरा। इसका उत्तर जरूर दें साथ साथ। और भाई यहां पर जो है ये सभी लाइव क्लास में आता है शिवानी जी बिल्कुल, और भी नेहा जी पीडीएफ आया था आज क्या सीए का, हाँ जी ठीक है, तो भाई बिल्कुल आया था जी, बिल्कुल नीतीश ठाकुर जी हर रोज आते हैं, क्यों नहीं आएगा, है ना। ऐसा क्यों लगता है आपको कि इसका जो है पीडीएफ आपको नहीं मिलेगा? तो इसके उत्तर आने शुरू हो चुके हैं। तो दोस्तों इसका उत्तर अगर देखें तो भाई सिर्फ और सिर्फ पहला गलत है। पहले गलत का मतलब कि भाई ये टोटल जो प्रजातियां हैं विश्व भर में वो एक लाख तीन हजार दो सौ अट्ठावन ही है। सबसे ज्यादा जो डिस्कवरीज वो केरला में हुई, फिर उसके बाद महाराष्ट्र, ठीक है। अब यहां पर कुछ स्पेसिफिक जो है स्पीसीज की बात की गई। अब नाम इनके बड़े मुश्किल हैं, मुश्किल कैसे, कितने मुश्किल, क्रोकोडवायरा नानकोंडिमिका। अब दोस्तों ये जो व्हाइट टूथ श्रू, ठीक है, इसको ढूंढा गया, जो नए 540 ढूंढे गए उनमें से कुछ के नाम है, ठीक है, क्रोकिडवारा नारकोंडमाइका। अब यहां पर जो साइंस के स्टूडेंट्स होंगे, खासतौर पे जिन्होंने बायो पढ़ा है, जिन्होंने जो है जूलॉजी पढ़ा है, उनके लिए तो थोड़ा इजी होगा, ठीक है। अब इसके अलावा भाई जो है दोस्तों ये जो है अंडमान निकोबार से मिला। इसके अलावा कुछ रेप्टाइल्स हैं जैसे कि बॉयगा व्हाइट आइक्री, ठीक है, ये एक जो है स्नेक है जो कि तमिलनाडु के में वेस्टर्न घाट से है जिसको फाइंड आउट किया गया, ठीक है। तो इस तरह के और बहुत सारे जो स्पीसीज हैं पाए गए। और फिलहाल अगर मैं बात करूं दुनिया की डाइवर्सिटी की, दोस्तों जो है दुनिया में जितने भी फौना को लेकर जो जो एनिमल्स हैं, हमारी जो फ्योना इकोसिस्टम है, जो फ्योना डाटाबेस है, उसका जो है सिर्फ और सिर्फ 6% जो है वो भारत है वो कंट्रीब्यूट करता है, ना कि 9%। बाकी सभी जो जानकारी इससे जुड़े बिल्कुल दुरुस्त है। और जब जब हम बात कर रहे हैं दोस्तों जेड एस आई की, जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की, तो 1 जुलाई को इसका 107वां फाउंडेशन था। इसका मतलब है इसकी स्थापना अंग्रेजों द्वारा 1 जुलाई 2015 में 1915 में की गई थी। तो भाई जब भी हम इस तरह की इतनी न्यूज सुनते हैं, एक बात तो बड़ी हैरानी की है कि भाई इतने सारे जो हमारे रिसर्च इंस्टीट्यूट्स हैं, तो भाई जब हम इतिहास पढ़ते हैं तो इतिहास में एक तरफ यही दिखाया जाता है ना कि भाई ऐसा कर दिया अंग्रेजों ने, वैसा कर दिया। ऐसी बात नहीं, अंग्रेज कुछ काम ढंग के भी करके गए, जैसे कि जैसे कि वो शिमला को ट्रेन जो है वो दोस्तों कनेक्ट कर गए, जैसे कि जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया, जैसे हमने जोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया, हमारा कंसेंसस जो है सेंसस पॉपुलेशन की हम बात करें, ठीक है, तो इस तरह के बहुत सारे जो कानून व्यवस्था है उन्होंने जो सेटअप की वो आज तक भी जो है भारतीय गवर्नमेंट से उसको रेगुलराइज्ड या उसको जो है लगातार है चलाती आ रही है। तो इसकी स्थापना 1915 में हुई थी और जो है मैं उम्मीद करूंगा आपको जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया का भी याद होगा, जिसकी स्थापना अठारह सौ इक्यावन में हुई थी, जहां पर हमने बात की थी बिहार के जमुई डिस्ट्रिक्ट की। इसके अलावा बहुत सारी और संस्थाएं जैसे आर्कोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की बात कर सकता हूं, इतिहासकारों की, ठीक है, तो रेलवे की मैं बात कर सकता हूं। तो बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जो अंग्रेजों के टाइम पे भी मिल पाई। तो भाई यहाँ पर सिविल सर्विस का जो कंसेप्ट था, ठीक है, अभी मैं कुछ दिन पहले ही देख रहा था सपना कि भाई अंग्रेजों के टाइम पीरियड में ये जो सिविल सर्विसेज थी, भाई यहाँ पर ना एक एग्जाम तो था ही था, जैसे आज एग्जाम, तो मुझे जान के बड़ी हैरानी हुई कि इस उस वक्त वहां पे इवन घुड़सवारी भी हुआ करती थी। तो जैसे अभी हम बोलते हैं कि सी सेट का क्वालिफाइंग टेस्ट है, तो वैसे ही घुड़सवारी करना भी आपको आना चाहिए, तभी आप इस परीक्षा में हैं वो सफल हो पाएंगे। तो एक तरह से आप बोल लीजिए, क्योंकि उस टाइम गाड़ियां तो नहीं थी, तो भाई घुड़सवारी जरूर होनी चाहिए ताकि आप अपने एरिया में, अपने क्षेत्र में पूरा घूम घूम कर वो निरीक्षण भी कर पाए। और बड़ी सारी चीजें हैं, ठीक है। तो भाई इसमें से मुझे एक काफी टाइम पहले दोस्तों एक किताब थी, किसी सिविल सर्वेंट रिटायर्ड ने है जो उसे पब्लिश किया था, मैं आपको नेक्स्ट क्लास में उसका नाम भी बताऊंगा। तो सिविल सर्विस से जुड़ी और बहुत सारी जो ऐतिहासिक बातें जो हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं महत्वपूर्ण, लेकिन बड़ी ही ज्यादा जो है इंटरेस्टिंग जरूर है। जैसे एक और मैं आपको बात बोलना चाहूंगा कि दोस्तों जो है शुरुआत में जब कहा जाता है कि जब ये सिविल सर्वेंट्स का जो एग्जाम भारतीयों के लिए खोल दिया गया था, आईसीएस बोलते थे इसे उस वक्त में, तो ज्यादातर सिविल जो सर्वेंट्स हैं दोस्तों वो बंगाल के जो लोग ही बन जाया करते थे। और बंगाल में भी ज्यादातर जो पढ़े लिखे लोग थे, जो वहां के जो ब्राह्मण जो वर्ग है, वही ज्यादातर आईसीएस है बन जाया करते थे। तो आहिस्ता आहिस्ता दोस्तों जो है कुछ ऐसे लोगों को जो कि प्रो ब्रिटिशर्स हो, जो अंग्रेजों के साथ उनके लिए काम कर सके, तो दोस्तों उन्होंने वो कंसेप्ट शुरू कर दिया कि कुछ लोगों को हम रिजर्वेशन के आधार पर भी आईसीएस है इसमें इंक्लूड करना शुरू कर देंगे। तो अंग्रेजों ने भी ये जो रिजर्वेशन है कई आधारों पे है वो शुरू की गई थी। हालांकि बाद में हमने देखा कि भाई जो बी आर अंबेडकर या और बहुत सारे जो हमारे संवैधानिक सभा के लोग थे उन्होंने उसके जो मापदंड हैं वो अलग-अलग कर दिए थे। लेकिन अंग्रेजों ने अपने टाइम पीरियड में दोस्तों बहुत सारी ऐसी रिजर्वेशन भी की जहां पर वो अपनी मन मर्जी से लोगों को किसी भी सर्विस के लिए चुन लिया करते थे। तो भाई सत्येंद्रनाथ टैगोर हमारे पहले भारतीय थे जिनको ये जो दोस्तों आईसीएस बनने का मौका मिल पाया। फिर उसके बाद जो है चलेंगे हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है एनटीपीसी। तो भाई इसका फुल फॉर्म भी जरूर बता दें जल्दी से। तो इसने अपना एक 10 गीगावाट का रिन्यूएबल एनर्जी दोस्तों पार्क है वो सेटअप करेंगे। तो वो कहां पर सेटअप करेंगे? तो बिहार में, एमपी में, कर्नाटका में या राजस्थान में। जैसे कि मैं हर रोज आपको बोलता हूं, हर रोज जो है आपसे बात कर, दोस्तों इनसे जुड़ी हर 10 में से एक न्यूज हमारी इससे जुड़ी हुई होती ही होती है। तो भाई ये सारे के सारे टारगेट भाई 2030 railway, 2050 Mumbai tree city Hyderabad Mumbai, ठीक है। इसके अलावा हमने कुछ ही दिन पहले पढ़ा था कि टाटा जो अपना प्रोजेक्ट केरला में लगा रहा है, भारत का सबसे बड़ा जो है दोस्तों जो सोलर पार्क। तो ये इतनी सारी जो न्यूज है, इंटरनेशनल सोलर अलायंस, उसके प्रेसिडेंट, उसका हेडक्वार्टर, बड़ी ही महत्वपूर्ण है, ठीक है। इसका उत्तर तो आसान है, चलो ठीक है, राजस्थान में जो है इसको लगाया जाएगा, ठीक है दोस्तों। और जो है एनटीपीसी रिन्यूएबल एनर्जी जो कि एनटीपीसी की एक सब्सिडरी है और इसका फुल फॉर्म है नेशनल थर्मल पावर कॉर्पोरेशन। और दोस्तों 10 गीगावाट का जो ultra mega renewable energy park है वो स्टेट में राजस्थान में लगाया जाएगा। अब राजस्थान में ही क्यों? क्योंकि गर्मी बहुत पड़ती है, तो दोस्तों सोलर एनर्जी का सही से सदुपयोग किया जाएगा। और खासी था टारगेट रखा गया है कि 2032 तक इसकी जो कैपेसिटी है वो 60 गीगावाट है वो कर दी जाएगी। तो दोस्तों एनटीपीसी इसको लेकर जो है बड़ी सारी न्यूज है हमने पढ़ी है रिसेंटली, जो जो याद है साथ साथ बता सकते हैं। और यूरेनियम का भी बड़ा जो रिजर्व जो हमें न्यूक्लियर एनर्जी बनाने में काम आता है, रुचि बुला रहे हैं कि वो राजस्थान में ही पाया गया था। ग्रीन हाइड्रोजन पावर प्लांट जो है जो असम के जोरहाट में है दोस्तों, जो है उसकी कैपेसिटी है 10 केजी हाइड्रोजन है प्रतिदिन जो है वो प्रोड्यूस करता है, उसकी मैन्युफैक्चरिंग होती है। इसके अलावा भाई वेरी गुड मानसी, साथ साथ भाई बाकी स्टूडेंट्स भी जरूर बताया करें, राजस्थान का जिक्र कर रहा है, राजस्थान से जुड़े कोई भी प्रश्न। हालांकि आजकल तो राजस्थान दोस्तों जो है एक क्रिमिनल तरीके से ज्यादा पेश किया जा रहा है। जब भी आप जो है मैं तो इंस्टा या फेसबुक खोलते हैं, यूट्यूब खोलते हैं, तो हर दूसरी तीसरी न्यूज जो है राजस्थान से है जुड़ी मिलती है, ठीक है। तो उदयपुर का जो वहां पर भव्य जो दोस्तों जो जो बहुत ही भयावह जो जो कांड हुआ उसकी वजह से जो है दिल जो है छलनी हो गया मेरा जब उस न्यूज को 5-7 दिन पहले सुना था। लेकिन जो है अब माहौल जो है आहिस्ता आहिस्ता कहीं दिख भी नहीं रहा कि वो सही जो है डायरेक्शन में बढ़ रहा है। और देश में दोस्तों जो ये बहुत बड़े स्तर पे जो नफरत की जो आग बढ़ती जा रही है, तो उसको लेकर भी कभी कभार ऐसा लगता है कि पता नहीं जो है ये किस तरफ है भारत को लेकर जाएगी। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। दोस्तों दुनिया की अकेली कौन सी यूनिवर्सिटी है जिसने फोक आर्ट्स एंड कल्चर में अपने जो कोर्सेज हैं, अपने जो डिप्लोमाज हैं वो ऑफर किए हैं, उनकी शुरुआत की है? तो महाराष्ट्र की ये जो जनपद विश्वविद्यालय, कर्नाटका का जनपद विश्वविद्यालय, केरला का जनपद विश्वविद्यालय या उड़ीसा का जनपद विश्वविद्यालय। तो भाई इसका जो उत्तर है यहाँ पर सबसे पहले तो कुछ स्टूडेंट्स लिख रहे हैं नेटबंदी, बिल्कुल जी, ठीक है। तो भाई साहिल चौधरी, भाई भारत में राजस्थान दूसरा ऐसा स्टेट बन गया जहां पर कश्मीर के बाद सबसे ज्यादा नेटबंदी हुई है, है ना। चलिए इसको पढ़ते हैं, ठीक है। वैसे कुछ बच्चे केरला उत्तर दे रहे हैं, उनका उत्तर गलत है। कर्नाटका जनपद विश्वविद्यालय दोस्तों ये यूनिवर्सिटी है, इसकी तस्वीर देखें। भाई आपसे एक प्रश्न पूछना चाहूंगा, ये कौन सी भाषा है, है ना। भाई जो स्टूडेंट्स थोड़ी सी कॉमन सेंस लगाएंगे वो इसका उत्तर आराम से दे सकते हैं कि भाई ये जो यूनिवर्सिटी है कहां पर है, कर्नाटका जनपद विश्वविद्यालय है। ये यूनिवर्सिटी का गेट पर ये तस्वीर लगी है। तो भाई ये कौन सी भाषा में ये लिखा हुआ है, ठीक है। मैं चाहूंगा कि भाई जरूर जो है आप उत्तर दें। और भाई कृष्णा हिमाचली, आपने तमिल क्यों लिख दिया भाई मेरे, है ना। भूमिका ठाकुर बहुत बढ़िया, अंकुर है ना, तो कन्नड़ी होगी ना, कर्नाटका की जो भाषा है कन्नड़ ही है। तो दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले तो हम देख लें कि जो फोक एंड ट्रेडिशनल आर्ट होता क्या है, है ना। इसको थोड़ा एग्जाम्पल से देखने की कोशिश करते हैं दोस्तों, जिसमें फोक पेंटिंग से जुड़े, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों जो है फेक पेंटिंग पेंटिंग्स हो रही, और दोस्तों जो इससे जो folk paintings are pictorial expression of the village painters which are marked by the subject choose. तो दोस्तों जो किसी भी तरह से हमारे जो नेचर से जुड़े, ठीक है, रामायण महाभारत, किसी भी तरह से जो हमारे दोस्तों जो पुराना जो इतिहास से जुड़ी जो पेंटिंग्स को लेकर जो उनके विजुअल जो जो विजुअल्स हैं दोस्तों, उनके जो जो उनके जो पेंटिंग्स हैं, ठीक है, तो उसे जो है हम जो है फोक एंड ट्रेडिशनल आर्ट है बोल देते हैं। The encompass the body of expressive culture associate with the field of folk fare and cultural heritage. तो भाई ये ज्यादातर टेंजिबल फोक आर्ट होता है। टेंजिबल का मतलब है कि जिसे हम छुआ जा सकता है। तो भाई इस तरह की जो जो इस तरह की जो कोर्सेज हैं, पहली बार है दुनिया में कि भाई किसी भी यूनिवर्सिटी ने, कर्नाटका की इस यूनिवर्सिटी ने कुछ अपने कोर्सेज, अब जैसे यहां पर कोर्सेज के नाम लिखे हैं, जैसे कि एक नाम लिखा है डो डाटा, ये फोक ड्रामा से जुड़ा कोर्स है। इसके अलावा डोलू कुनिथा कोमसिल, अब नाम थोड़े मुश्किल है, कन्नड़ नाम है। थोगालू बोम्बई बैता, ये पपेट शो से जुड़ा कोर्स है। Traditional embroidery, folk tourism, folk songs, folk dancers, bamboo art, folk material arts, folk sports, percussion instrument and yoga. तो ये नाम थोड़े से मुश्किल जरूर है, ठीक है। तो भाई इन सभी अलग अलग जो है दोस्तों फील्ड्स में ये जो यूनिवर्सिटी है ये अपने डिप्लोमाज है ऑफर कर रही है, अपनी एजुकेशन ऑफर कर रही है। और दुनिया में पहली बार है कि भाई कोई university in folk arts and culture में अपने जो एजुकेशन को वह प्रमोट करने जा रही है। तो इसका नाम जरूर याद रखें, और कर्नाटका से जुड़ी बड़ी सारी इंफॉर्मेशन, वायु ऐप, फ्रूट्स, मैसूर में इंटरनेशनल योगा डे, सभी आपको उम्मीद करूंगा याद जरूर होंगे। फिर उसके बाद जो है आज का जो हमारा सातवां क्वेश्चन है, ये आप जो है तस्वीरें देख रहे हैं तेजस लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट की। तो दोस्तों अभी फिलहाल इनमें से किस कंट्री ने उसे जो है खरीदने में ज्यादा इंटरेस्ट दिखाया है? जैसे हमने पढ़ा था ना कुछ दिनों पहले, कुछ हफ्तों महीनों पहले कि जो फिलीपींस ने हमारी ब्रह्मोस मिसाइल्स है उसको इंपोर्ट करने का निर्णय लिया है दोस्तों, उनके साथ हमारे टाई अप हो चुके हैं। ऐसे ही जो तेजस, और आपको याद होगा दोस्तों ये मैनलेस है, तो इसको खरीदने में इनमें से कौन सा कंट्री है फिलहाल आजकल ज्यादा इंटरेस्ट दिखा रहा है? तो इसका सही उत्तर है मलेशिया। दोस्तों Malaysia emerge as Malaysia top choice. तो वही ऐसा क्यों है कि ये इंटरेस्ट क्यों दिखा रहे हैं? भारत बड़ी सारी ऑफर दे रहा है। अब इन ऑफर को थोड़ा समझने की कोशिश करते हैं। खासतौर पे दोस्तों जो भारत जो है अपने पूरे पैकेज में, अब ये तो बोल ही रहा है कि भाई अगर आप हमसे तेजस ये जो जहाज है एयरक्राफ्ट है खरीदते हैं तो भाई हम आपके लिए कुछ जो है नई सुविधाएं देंगे। अब वो नई सुविधाएं क्या है? वो है MRO, maintenance repair and overhaul. अब एक किसका मेंटेनेंस रिपेयर एंड ओवरहॉल है दोस्तों? ये जो है भारत कह रहा है कि भाई हम आपके ही देश में जो S U thirty fighter fleet है आपके पास, जो कि रशिया से आपने कुछ समय पहले खरीदे थे, अब क्योंकि रशिया और यूक्रेन एक दूसरे के साथ युद्ध में फंसे हुए हैं तो उस वजह से जो है आप जो है रशिया से उनकी किसी भी तरह की रिपेयर या दोस्तों मेंटेनेंस नहीं करवा सकेंगे, तो इनकी जो रिपेयर और मेंटेनेंस है उसका वायदा भी हम आपसे कर लेते हैं। तो ये जो है हम पैकेज के तहत इन्हें बोल रहे हैं, जो जो है मलेशिया की गवर्नमेंट को काफी ज्यादा इंटरेस्टेड है वो लग रहा है। तो फिलहाल हो सकता है कुछ ही दिनों में हमें खबर मिल जाए कि मलेशिया ने ये जो डील है हमारे साथ पक्की कर ली है। फिर उसके बाद दोस्तों आज का आखिरी जो प्रश्न है वो है इनमें से कौन से भारतीय एथलीट ने जो है दोस्तों वुमेन्स के 3000 मीटर इवेंट जो कि रिसेंटली लॉस एंजलिस में हुआ था उसका नेशनल रिकॉर्ड है वो स्थापित किया है। तो हिमा दास, पारुल चौधरी, द्युति चंद या ओपी जायशा है। तो इसका जो दुरुस्त उत्तर है जी वो that is the Parul Chaudhary. ये इनकी तस्वीर है पारुल चौधरी जी की, ठीक है। तो दोस्तों इन्होंने ये जो 3000 मीटर का जो जो दोस्तों जो है सत्ताईस साल की ये जो चौधरी है Parul Chaudhary, cover the distance in, इन्होंने ये जो पूरा जो डिस्टेंस है आठ मिनट सत्तावन सेकंड और उन्नीस जो है दोस्तों सब सेकंड में ये कवर करके एक नेशनल जो रिकॉर्ड है भारत की तरफ से, अंतरराष्ट्रीय रिकॉर्ड नहीं, भारत की तरफ से एक नया रिकॉर्ड है स्थापित कर दिया। तो इनका नाम जरूर याद रखें पारुल चौधरी। आपको प्रश्न सीधा भी पूछा जा सकता है कि ये कौन से गेम से हैं वो जुड़े हुई हैं। तो भाई यहां तक के जो है सभी प्रश्न हमारे खत्म। उम्मीद करूंगा सब कुछ अच्छे से समझ आ गए होंगे, उम्मीद करूंगा सब कुछ अच्छे से अंडरस्टैंडिंग हो गई होगी। अब हम बढ़ेंगे हमारे अदर जो है इंपॉर्टेंट वन लाइनर्स की तरफ। यहां तक का कोई भी डाउट है साथ साथ पूछ सकते हैं, साथ ही साथ सेशन को शेयर लाइक है जरूर करते रहें। तो जो है आपके दो चार पांच ऑल क्लियर का इंतजार कर रहा हूं ताकि आगे बढ़ पाए। और बहुत बढ़िया नीतीश ठाकुर जी, और शुरू करेंगे आज का अदर इंपॉर्टेंट वन लाइनर, जिसमें सबसे पहले प्रधानमंत्री दोस्तों रिसेंटली एक मूवी आई थी, आपको याद होगा, कौन सी मूवी थी मैं खुद ही भूल गया, ठीक है। अ, दोस्तों वो मूवी थी, साउथ इंडियन मूवी थी, जिसमें 1922 की जो है तेलंगाना की एक रेवोल्यूशन का जिक्र किया गया था, ठीक है। तो भाई उसके जो हीरो थे, ठीक है, तो उनका जो नाम था that was the Alluri Sitaram Raju. उस मूवी का नाम था triple R, R R R, हाँ जी, पूर्वा ने शायद बता भी दिया है। तो भाई उसके जो हीरो थे अल्लूरी सीताराम राजू, तो अभी जो है हैदराबाद में मोदी जी गए हुए थे अपनी बीजेपी की प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान, तो उन्होंने 30 फुट टॉल ब्रॉन्ज का ये जो स्टैचू है अल्लूरी सीताराम राजू का, इनका भी अनावरण किया। दूसरा डिजिटल इंडिया वीक है दोस्तों, उसको जो है लॉन्च करने जो नरेंद्र मोदी जी गुजरात के गांधीनगर में है, वो आज सुबह की न्यूज है, शाम तक जो है ये हो चुका होगा। कई सारी ऐसी न्यूज होती हैं जो सुबह की है और उनको शाम को कंप्लीट होया होना होता है, तो कल की सुर्खियों में न्यूज़पेपर में ये जरूर आएगी। गांधीनगर में जो है इसकी शुरुआत की डिजिटल इंडिया वीक की, जिसमें टेक्नोलॉजी को लेकर, स्ट्रीमलाइनिंग सर्विसेज को लेकर जो है बहुत सारे नए स्टार्टअप्स का यहां पर जिक्र किया है, पार्टिसिपेट कर रहे हैं, और इसका जो थीम है that is catalysing new India decade. फिर दोस्तों नेक्स्ट जो न्यूज है ये जुड़ी है हमारी कॉमर्स एंड इंडस्ट्री मिनिस्ट्री से। तो भाई वैसे ही है कि हमारे स्टेट्स में दोस्तों स्टार्टअप की रैंकिंग, कि कौन सा स्टेट जो है स्टार्टअप में लेकर सबसे आगे है, है ना, कौन सी यूटी सबसे आगे है, नए बिजनेस एंटरप्रेन्योर्स को अच्छी सुविधाएं कहां मिल रही हैं, उसका भी जो है पूरी की पूरी लिस्ट जो है विवरण है वो आज शाम को आने वाला है या आ चुका होगा, मुझे पता नहीं, क्योंकि आज सुबह की न्यूज थी कि भाई आज 4 जुलाई की शाम तक जो हमारी कॉमर्स इंडस्ट्री मिनिस्ट्री है, मंत्री है पीयूष गोयल जी, इसको दोस्तों जो है आयोजन, इसका जो है अनावरण या इसका जो पूरा विश्लेषण जो है करने वाले आज ही क्यों, आज इसका बड़ा रीजन है दोस्तों, क्योंकि आज जो है वो इंटरनेशनल जो है हम बात करते हैं कोऑपरेटिव, जो कोऑपरेटिव का जो कंसेप्ट है उसको भी जो है कुछ ऐसा कुछ एनिवर्सरी थी, क्योंकि कुछ वर्ष पहले 4 जुलाई को ही ये कोऑपरेटिव जो कंसेप्ट को लेकर है दुनिया भर में जो है कई सारे जो देश हैं वो आगे बढ़ पाए थे। फिर जो है हम जैसे बात कर ही रहा था मैं द थीम, ये जो हंड्रेड इंटरनेशनल कोऑपरेटिव डे, तो भाई दुनिया भर में ये जो इंटरनेशनल कोऑपरेटिव डे, अब इसका जिक्र इसलिए भी खास तौर पे है क्योंकि हमारे यहाँ पर लास्ट ईयर पहली बार, क्योंकि दोस्तों हर साल 7 जुलाई को इंटरनेशनल कोऑपरेटिव डे जो है ऑब्जर्व किया जाता है, और हमारे भारत में पहली बार था लास्ट ईयर ही कोऑपरेटिव मिनिस्ट्री की जो है शुरुआत की गई थी। आपको याद होगा अमित शाह जी हमारे कोऑपरेटिव मिनिस्टर हैं, और पूरी दुनिया भर में भारत में दोस्तों 2 जुलाई को इंटरनेशनल कोऑपरेटिव डे और इसका 100, क्योंकि 100 वर्ष पूरे हो चुके हैं, 1902 2 जुलाई को है, 1922 2 जुलाई को है इसकी शुरुआत, इसकी जो है फाउंडेशन रखी गई थी और इसको लेकर कई सारे जो समागम दिल्ली में होम मिनिस्टर अमित शाह की जो है अगुवाई में वो किए गए। फिर उसके अलावा दोस्तों हमारी डिफेंस मिनिस्ट्री ने भारत के डिफेंस को लेकर एक नया मैन्युफैक्चरिंग यूनिट दोस्तों ये कहां पर, ये करना, ये तेलंगाना के भनूर यूनिट ऑफ जो ये जो कंपनी है किसने अब ये सेटअप लगाया है, भारत डायनामिक लिमिटेड ने दोस्तों ये तेलंगाना में लगाया है। और तेलंगाना में कहा, यहां पर जो है दोस्तों जो है वह शहर का नाम लिखा है कि नहीं लिखा, हाँ जी ये शहर का नाम है भनूर। भनूर में दोस्तों ये जो है बीडीएल भारत डायनामिक्स लिमिटेड ने बनाया, जहां पर हमारे डिफेंस से जुड़े बड़े सारे जो इक्विपमेंट्स हैं भविष्य में बनाए जाएंगे। फिर उसके बाद जो है दोस्तों एक कंट्री है साइचेल्स, बार बार इसका जिक्र हम करते हैं एग्जाम्स में। और अभी भारतीय नेवी और इंडियन नेवी है दोस्तों एक ज्वाइंट एक्सरसाइज कर रही है भारत की तरफ से, जो नेवी का जो इंडियन नेवल शिप कलकत्ता जो है दोस्तों साइचेल्स गए। खास तौर पे दोस्तों ये जो एक्सरसाइज है, ज्वाइंट एक्सरसाइज है, ये साइचेल्स का जो इंडिपेंडेंस डे जो कि उनको 29 जून को आजादी मिली थी उसके उपलक्ष्य में इसको जो है कराया गया है। तो 29 जून जैसे भारत की 15 अगस्त है। फिर उसके अलावा दोस्तों जो F I H hockey world cup है वुमेन से जुड़ा, अब देखो न्यूज तो यही थी कि भाई बाहर शुरुआती मैच में यूके के साथ एक एक पर बराबरी से मैच छूट गया। अब इसको पूरा का पूरा अभी आएगा, फाइनल्स होंगे, विनर होगा, वो हमारे लिए महत्वपूर्ण होगा। पहले मैच में क्या हुआ, दूसरे मैच में क्या हुआ, वो महत्वपूर्ण नहीं है। तो दोस्तों ये याद रखें कि ये जो वर्ल्ड कप है इसकी शुरुआत हो चुकी है 1 से 17 जुलाई, और ये वर्ल्ड कप हो कहां पर रहे, ये वर्ल्ड कप हो रहा है दोस्तों स्पेन और नीदरलैंड में। तो यूरोप के स्पेन और नीदरलैंड ये दोनों कंट्रीज में इसको आयोजित किया जा रहा है। फिर लास्ट जो क्वेश्चन है वो इलोडा कप है। अब ये भी मैं यही कहना चाहूंगा, बड़े सारे फाइनल्स होने हैं, बड़े सारे भारतीय प्लेयर्स ने यहां पर फाइनल्स में अपनी जगह बनाई है। तो फिलहाल आप याद रखें जो इलोडा कप है ये बॉक्सिंग से जुड़ा है और रिसेंटली इसे कजाकिस्तान में है दोस्तों आयोजित किया गया है। अब भारत के कई सारे प्लेयर जैसे कुलदीप कुमार है, ठीक है, कलवैया श्रीनिवासन है, ये फाइनल मैचेस में है पहुंच गए हैं, वहां पर कोई मेडल लेकर आते हैं तो वो भी आने वाले दिनों में हम जरूर पढ़ेंगे। तो इलोडा कप और ये कहां पर है, कजाकिस्तान में जो है इसको बॉक्सिंग से जुड़ा हुआ है। तो दोस्तों फिर संदीप कुमार गुप्ता वो गेल के नए हेड चुने गए हैं, GAIL gas authority of India limited, उसके नए चेयरमैन के तौर पे संदीप कुमार जी ने अपना कार्यभार संभाला है। इंडियन नेवी और दोस्तों ऑस्ट्रेलियन नेवी ने जो है आर्मी स्टाफ टॉक जो है जो दोस्तों वो कंडक्ट की है देहरादून में। मैं रिपीट कर दूं, भारतीय नेवी और ऑस्ट्रेलियन नेवी जो है एक वार्ता है जो स्थापित की। और जो है लास्ट जो क्वेश्चन है कि जब हम बात करते हैं ब्रिक्स नेशंस की, तो दोस्तों इसमें एड ऑन होना चाहता है ईरान। तो ईरान ने अपनी अर्जी, अपनी जो रिक्वेस्ट है वो डाल दी है। ईरान जो दुनिया का सेकंड लार्जेस्ट गैस रिजर्व है, ये भी चाहता है कि ब्रिक्स इन पांच मजबूत कंट्रीज में हम भी है वो जुड़ जाएं, हम भी जो है इसमें इंक्लूड हो जाएं। तो दोस्तों इसके साथ आज का सेशन खत्म हो रहा है। आप रिवीजन नहीं जो है करवा पाऊंगा, ठीक है, तो इसके लिए माफी चाहूंगा। दोस्तों सेशन अच्छा लगे तो जो शेयर और लाइक जरूर कर दें। पूरी पीडीएफ जो है मैं आफ्टर द क्लास आपके साथ हमारे टेलीग्राम चैनल पे शेयर भी कर दूंगा। बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू सो मच।